हेलो एवरिवन वेलकम बैक टू दे चैनल तो आज हम बात करने जा रहे है अगर आपकी गाड़ी कहीं फजाए भगवान ना करे कभी ऐसा हो पर अगर कभी भी आपकी गाड़ी कहीं पर ऐसी सीचुएशन में आ जाए कि जहां से आप निकाल नहीं सकते और आपको गाड़ी ट टोईंग के लिए हुक दिया जाता है और वो कहां पर प्लेस करते है वो भी आपको पता होना चाहिए तो जैसे मैं जहां हमारा स्पैर्विल होता है उसमें यह जो टूल कि दी गई होती है उसके उपर यानि कि यह जो पाट होता है उसमें से एक हुक जैसा निकलेगा यह है अपना टोईंग हुक एक बार अच्छे से देख लीजिए यह अपना टोईंग हुक तो अब मैं आपको प्लेस देखा देता हूँ कि exactly toying hook लगता कहाँ पर है तो ऐसे आप देख रहे होगे तो यहाँ पर कोई जगा नहीं दीख रहे होगे कि आपको यह toying hook कहाँ लगाना है तो सबसे पहले आप देख लिजे यहाँ पर एक मार्क जैसा दिया गया हुआ है यह राउंड वाला तो यह और कुछ नहीं है यह hook लगाने के लिए एक उसकी प्लेस ही है तो मैं आपको open करके दिखा देता हूँ और एक बात हमेशा अपनी गाड़ी में एक छोटा सा यह screwdriver हमेशा अपने साथ रखे जो कहीं भी काम लग सकता है अगर आप यह cap हाथ से निकलने जाओगे तो बहुत मुश्किली होगी इसलिए इस से हम खुल के आपको दिखा देते है तो सबसे पहले यह पूस वाला कुछ सिम्बोल दिया गए है तो वहाँ पे थोड़ा पूस कीजिए और यहाँ पे अपना screwdriver थसा यह और यह बहुत आसानी से निकल जाएगा और फिर इसको खीच लिजिए ज्यादा नहीं खीचना है सिर्फ थोड़ा खीचना है ने तो यह आप पूरा बहार निकाल लोगे वाप फीट करेंगे अगर आपको हुक फीट करना है तो आपको इसको क्लॉक क्वाइज ही भुमाना पड़ेगा तो यह कुछ आपका हुक लग गया है देख लीजिए तो यह कुछ आपका टो हुक एक बार काम खतम हो जाने के बाद आप इसको एंटी कुलॉक वाइस घुमाके इजिली निकाल सकते है और इसको इजिली वापस से अपनी प्लेस पे लगा सकते है ज्यादा जूर मत लगाएगा यह आसानी से अपनी जगा पर चला जाएगा यह देखिए अब आपको कोई कम भी नहीं दिखेगी तो यह जानकर रही आपके पास होने चाहिए अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक शेर एंड सब्सक्राइब दर चैनल थैंक्यू पर वाचिंद दर